दोस्तो नमस्कार मैं अजय पत्रकार महाराष्ट में इस समय ये हालात हैं MBA गडवंधन पे हार की बज़े से उदसरत पवार के बयान के बाद में जितने लीडर है MBA के सब आपस में इतने निरास हो गए हैं बस सब लोग आए साए बाए बखने लगे उदो ठाकरे के पुत्र आधि ठाकरे अपने को कह रहे हैं कि मैं पप्पू नंबर दो हूं झाओ खुद कह रहे हैं कि पप्पू नंबर वन राहुल गांदी हैं औप पपू नंबर टू मैं हूं अभी ललन टॉप पे एक इंटर्वी उनका गया सौरब दुवेदी ने किया हाला कि उसमें था ये करीब एक देर घंटे का फोर्कास्ट में और ये था कि आदिट ठाकरे की छबी को बनाना और हाइलाइट करना था कुल मिला करके ये था उनको काफी एप्रोच किया गया उसमें मगर उसमें भी आदिट ठाकरे सब प्लांड बे पे उनको समझाया गया किस तरह से बोलेंगे साथ दिन तक उनको प्रैक्टिस कराई गई उसके बाद जूद भी आदिट ठाकरे ने ऐसा बोला है कि पूरे महाराश पूरे देश में हसी हो रहे हैं खुद ही नहीं कांग्रेस में भी लोग हस रहा हैं कि यह राहूल से भी आंगे निकलें और खुद बोलें कि राहूल गांदी पप्पू नंबर वन है मैं पप्पू नंबर टू हूँ यही नहीं आदिट ठाकरे ने एभी कह दिया कि मैं पेग्डून हुए मुझे पैग्डून और मयां कहते हैं है आपको भतलें पेग्डून की फिर्य न Coke नहीं लिया जाता पाली नहीं जाती है पर्याइmos कांग्रूरिया हो कि उसकी वजे बता दें क्या होता है एक क्या करती है हिलके उसमें रहती है ठंडे प्रदेस में और एक जाती है समुद्ध में उसके बाद सब चले जाते प्रग्जुन कर लेती हैं वर सामुहिक सुसाइट डि ती इसलिए पेग्विन का हिंदुस्तान में किसी ने एक्जामपल नहीं दिया, साइबेडियन पच्छी का दिया तो पेग्विन का ने, यह भी उसी का दे रहा है पेग्विन का, जो तामुहीक रूप से मतलब अपने आपको खत्म कर लेती इसलिए पेग्विन चुरिया को अप पेक्टिस की, मगर सब कुछ आप बता रहे हैं गुर्गोवर कर दिया, चौपट कर दिया, और हलात यह हो गए हैं कि इन सब के अलावा भी उन्होंने यह भी कही दिया, पाल घर में कोई घटना हुई ही नहीं थी, आप देखिए क्या बोलना है कि पाल घर में कोई घटना ह हुई नहीं थी, अब देखिए सौरब्दुवेदी ने इंटर्व्यू किया, किसके लिए किया ललन टॉप के लिए किया और किसका किया आदित ठोकडे को, अब आपको बतला रहे हैं कि देखिए किस तरह की समानता है, जो मुकाम इंद्रा गांधी का था, जो नहरू जी का था, वो राजू गांधी का नहीं हुआ, एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर बन गयते राजू गांधी, एक्सिडेंटल, कैसे बन गयते इंद्रा जी की मृत्तु भी बन गयते, उसके बार नहीं बन पाए, उसके बार राजू गांधी वो फोर्स की दराली वाली बात हु हल लंभा वो प्रयास कर ला है मगर नहीं वही पोजिशन बाल ठाकड़े जी थे क्या बड़ा नाम था एक आदर्स पूरुस्त है उनका इस्थान उधों नहीं पापा है और उधों का इस्थान आदित नहीं पापा है मतकुल मिला करके नहरू परवार में राहूल गांदी ने कांग्रेश की ये इस्थित कर दी काफी नीचे कर दिया यही इस्थित आदित ठाकड़े की है कि बाल ठाकड़े जी का नाम इन्हों ने क्या किया उनकी उचाईयों तक तो नहीं पहुत पाएंगे मगर खुद है यह इतने नीचे चले गए हैं कि फर्स में भी नहीं आ पा रहा है जबकि हमेशा आस्मा में नाम चमकता रहेगा बाल ठाकड़े का अब बाल ठाकड़े के आज अन्वाई किसके साथ है भाजपा खेमे में अब आपको बताना है इन्हों ने जो सबसे पहली इनकी आमदनी हुई है या सबसे पहले जो पहचान हुई है इनकी बोनी हुई है राजनेत्रिक रूप में जिस भी जितने भी रूप होते समाजे का अर्थिक सब वह पैग्विन चिडिया से हुई 15 करोर रुपए का इन्ह और चारी पांच चिडिया थी यह भी नहीं कि पंद्रा से जादा हुई अजयब सौक था इसलिए इन्हें प्यार में कहते हैं वहां लो पैग्विन सेना पैग्विन अपने को खुद कह रहे है पपू नंबर दो अब देखिए क्या है पैग्विन क्यों कह रहे है उसकी को मानकर राजनेतिक अपरप्रक्त बच्चा होने का संकेत दे दिया मतब बहुत छोटा बेबी यही चीज आपको बतारे महाराष्ट में पहले भी हारे थे कांग्रेस इसी बात पहर गुजरात में हारे थे हारने की बजय यह थी पूरे देश में इनको अमूल बेबी कह दिया गया था यह खुद अपने आपको अमूल बेबी मानने लगे दें सब लोग मजाग करते तो अमूल बेबी और चुना भार गए अब यह आ गए है लाजनीतिक अपरपक बिल्कुल बच्चा होने संकेत देने जैसे कोई छोटा बच्चा नहों इस तरह की हरकते हैं आधित ठाकड़े कर अपने खास आटमी को ठेका दिलाया था अब समझ गए 15 क्रोल 15 लाग मताव सब नहीं की पहली इनकी पहचान इनको जो बोनी हुई राजनीतिक यहां से हुई 15 क्रोल 15 लाग रुपए का इन्होंने पेग्विन के टेंडर दिया था रिपोर्ट के अंस्वान नया आवाज 35, 35,000 बर्गफुर्ट छेतर में फैला होगा 35,000 बर्गफुर्ट छेतर में इन सब लोगों के पाद समझ लिजे कितना हुए किसके लिए पेग्विन के लिए और दो मंजिला होगा दो मंजिला था हो ब्रहत बुंबई नगर निगम में बीमसी ने दो करोल 5 लाख रुपए मे आठ पेग्विन तीन और पांच मादा खड़ी देते हैं अब आप इनकी परपकता समझ सकते हैं कि बच्चापन है कि नहीं जो पपु कहा गया था पपु नंबर दो खुद अपने को कह रहा है वह इसलिए कह रहा है कि भाई वो तो लाजू गांदी के लड़के थे उनके पिता जी पिधान मंत्री थे ओभी एक्सीडेंटल बन गए थे एभी एक्सीडेंटल इनके पिता जी बन गए थे धोके से आयते वीजेपी साजीत के दूसरे बाद में हटा दिये गए बड़ी बेयाबरू होके निकले थे कहना नहीं चाहिए जिस तरह उधो ठाक्रे का ला जाना का खर्चा रहा था और आपको बतलाना है कि साथ पैग्विन में इतना बड़ा इमाउन पचीस करोर रुपए का निर्मार हुआ था आप अंदाल लगा लिए पचास साथ करोर रुपए का घपला हुआ आप सराएं वो सब अलग चीज़े जोड़िए ये मोटा मोटा लगवा 45 करोर रुपिया यही नहीं आप पैग्विन का देखे भारत में आके पैग्विन की पोजिशन क्या हो गई आप खुद देख लिजे यह पबलिंग ने जो वज़ेस बिरोत किया था मतलब मैं अपने को राहुल गांदी के बराबर सोच रहे हैं राहुल गांदी प अपने को कह रहा हैं पप्पू नंबर दो पैग्विन कुछ समय पहले जब इनको पैग्विन कहा गया तो इन्होंने उन लोगों को एरेस्ट करा दिया था उन पे हमला करवाया था इनको देख के लोग पैग्विन-पैग्विन कहने लगते हैं अब देखिए किस तरह से गले मिलना है दोनों लोग देखिए तो ये कौन है मिस्टर राहुल गांदी देखिए और ये कौन है आदिठ ठाकड़ यहीं नहीं एक्दम से बैठे बैठे एकदम से खड़े हो जाते एकदम से आंगे-बढ़ेंगे किसके क्या छिपक जाएं कुछ कहा नहीं जा सकता आपको बताना है एक बार क्या हुआ विपक्स का लीडर एकदम से खरे हुए राहूल गादी अब मोधी के पाथ चले गए सर जुखा दिया और बिल्कुल यहाँ पे सारा कांग्रेशी सोचने लगा मैं बिरोत करता हूँ मैं मोधी का बिरोत करता हूँ और यह गए जाकर के बिल्कुल आप समझ लिजे अपने को सजदा कर दिया मोधी जी ने खहर मौके का देखा मौके का इनको तुरन थी इनको गले में आसिरवाद दिया मतलब आसिरवाद क्या दिया आप समझ लीजे कि उनको भी ताजुब लग गया क्या हो गया इसको लोग तभी समझ गये यही नहीं एक बाज सदन से अभी जाने लगए अब इस्वात प्रस्ताव किया तो इतने गंदे ढंग से इसारा करते हुए गए राहुल गांदी कि सब लोगों ने यह देखे दोनों गले मिलें दोनों कौन है इन्हों ने अपने पिता जी को इन्हों ने अपने पिता जी का स्थानी नहीं पापा है यह अपने बाबा का नहीं पापा है यह अपनी नानी का आप समझे इन लोगों ने नाम डुबो दिया आज यह इस्थित है महराष्ट में आपको बता रहे स आज सरकाल मनाने को त्यार है बाबु जी जब तक है सरचन जी तो बेचारे करना है इसके बाद क्या होगा अजीत पवार खर खुद पैदल चलना जानते हैं वो अपनी जमीन बनाए हुए इनके साथ आदित ठाकरे का भी यही है जब पिता जी ही उनके नहीं पनप पा रहे हैं उदो ठाकरे तो आदित कहां से पनप पाएंगे तो आप देखिएगा क्या इस्थित है और इतनी बुरी इस्थित है जो आज उन्होंने पैग्यूनों कहा इनको कितना बड़ा मौका मिल देख देख घंटे का फोरकास्ट में और इन्होंने क्या किया बिलकुल इतनी बुरी इस्थित कर दी और देखिए मौब लिंचिंग वाला इन्होंने कहा कि नहीं हुआ सोला फबली दोजार बीस को मौब लिंचिंग में तीन लोग मले थे स्वामी डंडी स्वामी कल्प ब्रक्षच चार जी और साथ में गिडी जी महलाज और एक बैक्ति और बाकायदे उनका मर्डर हुआ था पोस्टमार्टम हुआ बाकायदे रिपोर्ड पूरा देश जानत है और मिश्टर नंबर टू क्या कह रहे है कोई घटना नहीं हुई थी ऐसे पपू नंबर वन करते हैं वह भी पता नहीं क्या एकदम से बहां खीचेंगे बस से उतरके आएंगे गये यात्रा करने पुर्वोत्तर भारत की अब फिर जब देखा कि उदर बिरोध होने लिग पढ़े इन पप्वों ने आपको बता रहा है इन पप्वों से जंता है सब बजल को परसाना Talent इन लोगों ने अपना मकान ही आप समझ़ा लिजे बरवाद कर दिया जिस कुछे जिस मुहले में रहे हैं उसको बरबाद कर दिया सुना सुना लगता है कांग्रेश कितनी बड़ी थी कहीं 40-50 सैकरा भी नहीं हो पाएं जहां 4-4 सैकरा आते थे आँ किसे नहीं हो पाएं यह इस्थीत है इन दोनों की पप्पू नमबर वन यह एक शुपुत्र जिनको ऊद्धो जी ने कहा तो लड़के से बात करो अमिस्साने तो अमिस्साने एक टिकट भी नहीं दी और का हम तुमसे समझे होता है नहीं करेंगे यह घमन आपको बताने ज्यादा बड़ा बोल नहीं बोलना पड़ा चाहिए ज्यादा बड़ा बोल बोलने का रिजल्ट यह होता है आप राहुल गांधी को देख लीजे और साथ में आधित ठाकड़े को देख ली राम मिलाए जोड अच्छी जोड़ी मिली है अब क्या आंगे होगा यह भविस्षी जानता होगा कि राहुल गांधी को हम लोग भुजरुक के रूम में भी देखेंगे मगर उनका सपना साकार होगा कि नहीं अभी तो नहीं लगता है कई सालों तक यही पूशन है आधित का तो सपने का कोई प्रसद ही नहीं उठता है चुकि वो खुद ही उनका घर ही जो है पूरा जो है सुशेना असली जो है इनसे हट गई है दोस्तों नमस्कार मैं अजय प तरकार